आपको भी अचानक से पैसों की यहाँ पे ज़रूरत पड़ चुकी है और पैन कार्ड साथ में आधार कार्ड के बेसिस के ऊपर आप यहाँ पे लोन अप्लाई करने की यहाँ पे सोच रहे हो तो आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊँगा। इस एप्लीकेशन से आप एक हज़ार से लेके एक लाख रुपए का यहाँ पे लोन ले सकते हैं। तो इस लोन को लेने के लिए आपके पास एक पैन कार्ड साथ में आधार कार्ड यहाँ पे होना चाहिए और जो एप्लीकेशन है एकदम आरबीआई द्वारा अप्रूव्ड एप्लीकेशन है। तो अब मैं चलता अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, आपको प्रॉपर डिटेल यहाँ पे शेयर कर दे रहा हूँ।
तो यहाँ पे हमारे को फाइनल पूरे तीस हज़ार रुपये की यहाँ पे लिमिट मिल चुकी है। तो यहाँ पे आपको इसको कंफर्म वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना तो जैसे आप इसमें यहाँ पे टैप करेंगे तो आज मैं आपको इस एप्लीकेशन पे जो लोन है तो लाइव प्रूफ आपको यहाँ पे अप्लाई करके दिखाऊँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमें यहाँ पे पूरे तीस हज़ार रुपये की यहाँ पे लिमिट मिल चुकी है और इस लिमिट को मैं instant अपने बैंक खाते में भी यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन का मैसेज आ चुका है और लिमिट हमारे को यहाँ पे पूरे तीस हज़ार रुपये की यहाँ पे मिल चुकी है। तो यहाँ पे मैंने इसका एक स्क्रीन को यहाँ पे खींच लिया है, उसके बाद अब मैं यहाँ पे इसको अप्लाई करके यहाँ पे दिखाऊँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं एविल instant कैश आपको यहाँ पे लोन मिलने वाला है। आपको करना क्या है, आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं you have the credit line. तो मुझे यहाँ पे जो लोन मिला है तो पूरे तीस हज़ार रुपये का मुझे यहाँ पे लोन मिला है। तो मैं इस लोन को कम भी कर सकता हूँ, ज़्यादा भी यहाँ पे कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आपको जितने की भी लोन की रिक्वायरमेंट है, आप यहाँ पे दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार जितने का भी आपको लोन चाहिए उतना आप यहाँ पे लोन अमाउंट यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो लोन को मैं सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे पूरे तीस हज़ार रुपये के लोन को मैं जब सिलेक्ट करता हूँ, उसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो यहाँ पे मैं आपको पच्चीस हज़ार रुपये का यहाँ पे जो लोन है तो लाइव प्रूफ आपको यहाँ पे अप्लाई करके दिखाऊँगा। तो मैं पच्चीस हज़ार रुपये वाले लोन पे टैप करता हूँ, उसके बाद आपको नीचे का ऑप्शन दिख रहा है, उस वाले ऑप्शन पे आपको टैप करना है और उसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे को यहाँ पे अगला ऑप्शन यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको जैसे ही थोड़ा सा वेट करना है तो उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो पच्चीस हज़ार रुपये का टेनवर बन के आया है तो अड़तालीस सौ छियासी रुपये हमारी ई एम आई बनी है और छः मंथ के लिए हमें इस एप्लीकेशन से यहाँ पे लोन मिल रहा है। तो यहाँ पे इंटरेस्ट देख सकते हैं चौबीस सौ पाँच रुपये यहाँ पे इंटरेस्ट लगा है और तीस परसेंट का आपको यहाँ पे इंटरेस्ट यहाँ पे लगने वाला है। उसके बाद जो जीएसटी लगेगी हमारे ग्यारह सौ नवासी रुपये लगेगी और स्टैंप ड्यूटी हमारे यहाँ पे पूरे सौ रुपये की यहाँ पे लगेगी। तो सारा चार्ज आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे वाला ऑप्शन दिख रहा है कन्फर्म वाला, आपको कन्फर्म वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो जैसे आप कन्फर्म वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे क्या ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो जैसे आप कंफर्म वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको क्या ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने टेनवर को चेक कर लेना है कितना आपका टेनवर है और उसके बाद ही आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपको सेट ऑटो डेबिट को यहाँ पे इनेबल करना पड़ेगा। उसके लिए आपके पास नेट बैंकिंग यहाँ पे होनी चाहिए अगर आपके पास नेट बैंकिंग नहीं है, आप यहाँ पे डेबिट कार्ड से भी इसको यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं और आपको इसकी रिपेमेंट एकदम टाइम से करनी है। अगर आप इसकी रिपेमेंट टाइम से नहीं करेंगे तो आपको पाँच सौ रुपये का चेक बाउंस का चार्ज भी यहाँ पे लग सकता है। तो यहाँ पे मैं इसको यहाँ पे अप्लाई करके दिखाऊंगा। आपको सेट ऑटो डेबिट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो यहाँ पे उसके बाद आपको कंटिन्यू टू सी डिटेल वाले ऑप्शन पे आपको दोबारा से यहाँ पे टैप कर देना है। तो यहाँ पे दोबारा से आपको टैप करना है तो सेटअप ऑटो डेबिट का ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। तो रजिस्टर्ड ऑनलाइन कर सकते हैं, साथ में देख सकते हैं यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल रही है। उसके बाद आपको यहाँ पे सेटअप ऑनलाइन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिलेक्ट परफेक्ट ऑनलाइन मेथड। तो यहाँ पे नेट बैंकिंग से लॉगिन कर सकते हैं और मतलब कि यहाँ पे और आधार कार्ड ओटीपी से भी आप इसको यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा H D F C bank account यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो जैसे आप प्रोसीड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करेंगे तो हमारे को यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ई मैंडेट का ऑप्शन हमें यहाँ पे आ चुका है। तो उसके बाद आपको यहाँ पे नेट बैंकिंग से मैं इसको यहाँ पे लॉगिन करूंगा। उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करता हूँ। तो जैसे ही मैं सबमिट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करता हूँ, हमारे को यहाँ पे अपनी कस्टमर आईडी को यहाँ पे डाल देना है। अगर आपके पास यहाँ पे नेट बैंकिंग नहीं है तो आप इसको ऑटो डेबिट से भी यहाँ पे इनेबल कर सकते हैं। उसके बाद हमारे को यहाँ पे नीचे पासवर्ड को यहाँ पे फिल कर देना। तो यहाँ पे अपने पासवर्ड को यहाँ पे फिल कर देना। उसको यहाँ पे थोड़ा सा मैं यहाँ पे ब्लर भी यहाँ पे कर दूंगा अपनी सेफ्टी के लिए। उसके बाद मैं नीचे वाला ऑप्शन दिख रहा है आपको, इस वाले ऑप्शन पे मैं आपको टैप करता हूं और उसके बाद यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको टैप करके भी मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। तो जैसे मैं इसको यहाँ पे लॉगिन करता हूँ, मेरे को यहाँ पे दोबारा से वेट करना है और दोबारा से मैं इसमें कस्टमर आईडी को फिल करता हूँ और दोबारा से अपने पासवर्ड को मैं यहाँ पे डाल दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं जैसे ही अपने पासवर्ड को डालता हूँ तो मेरे को थोड़ा सा वेट करके उसके बाद लॉगिन वाले ऑप्शन पे मुझे यहाँ पे टैप करना है। तो यहाँ पे मेरे मोबाइल नंबर पे वन टाइम पासवर्ड यहाँ पे आएगा और जैसे ही वन टाइम पासवर्ड आएगा उसको भी मैं यहाँ पे फिल कर दूंगा। तो यहाँ पे मेरे मोबाइल पे वन टाइम पासवर्ड आ चुका है। तो उसके बाद यहाँ पे मैं ओटीपी को यहाँ पे सबमिट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने ओटीपी को यहाँ पे सबमिट कर दिया। उसके बाद आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे दोबारा से यहाँ पे टैप कर देना है। तो जैसे आप इस यहाँ पे टैप करेंगे फिर दोबारा से आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। तो यहाँ पे मैं आप देख सकते हैं जो मैंडेट अप्रूवल का ऑप्शन है वो, वो यहाँ पे निकल के आ चुका है। उसके बाद आपको थोड़ा सा और नीचे करना है। आपके यहाँ पे एक नीचे ऑप्शन देखेगा प्रोसीड वाला, आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑल स्टेप यहाँ पे हो चुका है और तीस हजार रुपये की क्रेडिट लाइन मुझे यहाँ पे मिल चुकी है। इसको मैं आपको अपने बैंक खाते में भी यहाँ पे लेके दिखाऊंगा। उसके लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं यहाँ पे जो मुझे लोन चाहिए तो मुझे बीस हजार का लोन चाहिए, तो मैं बीस हजार वाले लोन पे टैप करता हूँ। उसके बाद नीचे वाले ऑप्शन पे मैं यहाँ पे टैप कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे जो बीस हजार रुपये का मुझे लोन मिलेगा तो सिक्स मंथ के लिए मुझे लोन मिलेगा, उनतालीस सौ सत्तावन रुपये हमारी ई एम आई बनेगी। उसके बाद आप देख सकते हैं कि आप यहाँ पे तीन मंथ का भी ले सकते हैं, छः मंथ का भी यहाँ पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे जो मुझे लोन चाहिए तो पूरे छः मंथ का चाहिए, मैं छः मंथ वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करता हूँ। उसके बाद आप देख सकते हैं इंटरेस्ट अमाउंट यहाँ पे दिख रहा है आपको और उसके बाद आपको डिस्ट्रीब्यूट अमाउंट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप कर देना है। उसके बाद आपको दो नीचे के यहाँ पे ऑप्शन दिख रहे हैं। तो सबसे पहले आपको अपने बैंक अकाउंट को चेक कर लेना है कि जिस बैंक अकाउंट में आप बैलेंस लेने की यहाँ पे सोच रहे हो और जो आपके खाते में आएंगे उन्नीस हजार नौ अट्ठासी रुपये आपके खाते में आएंगे और बैंक अकाउंट यहाँ पे देख सकते हैं, ईएमआई भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, उनतालीस सौ सत्तावन रुपये आपकी ईएमआई बनेगी। उसके बाद आपको नीचे वाले दो ऑप्शन मिलेंगे, आपको इस वाले चेक वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे का ऑप्शन मिलेगा कंफर्म वाला, आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप कर देना है। तो यहाँ पे मैं इस वाले चेक वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारा कुछ यहाँ पे बन के आ चुका है, कितनी ईएमआई बनेगी, कितनी आपके खाते में आएंगे और आज एचडीएफसी बैंक अकाउंट के अंदर ही मैं आपको यहाँ पे बैलेंस भी यहाँ पे लेके दिखाने वाला हूँ। तो यहाँ पे उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको जो लोन है यहाँ पे अपने बैंक खाते में भी आप यहाँ पे लेके यहाँ पे दिखाऊंगा। उसके बाद आपको दो जो निशान दिख रहे हैं, आपको इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो मैं इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप कर दे रहा हूँ। तो जैसे ही मैं इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करता हूँ तो मेरे को यहाँ पे फिर दोबारा से थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है। तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन है एकदम आरबीआई द्वारा अप्रूव्ड एप्लीकेशन है। अगर आपका cibil score कम है तो भी आपको पैन कार्ड आधार कार्ड के बेसिस के ऊपर आपको इस एप्लीकेशन से यहाँ पे लोन मिल जाएगा। तो उसके बाद आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे यहाँ पे टैप करना है। तो जैसे मैंने कंफर्म वाले ऑप्शन पे पे टैप किया तो यहाँ पे ओटीपी वेरिफिकेशन यहाँ पे आ चुकी है। तो दोबारा से ओटीपी आया, उसके बाद मैं वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैं वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करता हूँ तो मुझे यहाँ पे दोबारा से थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है और यहाँ पे मनी ट्रांसफर इन प्रोग्रेस, तो यहाँ पे जो देख सकते हैं transact in the progress amount will be transfer. तो, तो यहाँ पे जो मनी है मेरे एक मिनट के अंदर ही मेरे बैंक खाते में यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं एचडीएफसी बैंक का मैसेज भी यहाँ पे आ चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करके भी यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं दोबारा से थोड़ा सा वेट करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं एचडीएफसी बैंक अकाउंट के अंदर मुझे उन्नीस हजार नौ सौ सतासी रुपये यहाँ पे रिसीव हो चुके हैं। तो यहाँ पे एक अच्छी एप्लीकेशन है, सिर्फ दो मिनट के अंदर ही आपको जो बैलेंस है आपके बैंक खाते में यहाँ पे ट्रांसफर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको जो लोन था एकदम लाइव प्रूफ यहाँ पे आपको अप्लाई करके यहाँ पे दिखाया और एप्लीकेशन कौन सी है वो भी मैं आपको यहाँ पे बता दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि दोबारा से मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ जो हमारी ईएमआई बन के आ चुकी है और उन्नीस हजार नौ सौ सतासी रुपये हमारे बैंक खाते में।
और जो एप्लीकेशन है वो है five instant personal loan app. तो आप इसकी रेटिंग देख सकते हैं फोर पॉइंट फोर की इसकी रेटिंग है, जिसके डाउनलोड यहाँ पे एक करोड़ प्लस इसके यहाँ पे डाउनलोड है। तो आप इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जहाँ पे आपको instant यहाँ पे एक हज़ार से लेके पाँच लाख रुपए की यहाँ पे लिमिट मिल जाएगी।